नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। चैत्र माह के पूर्णिमा तिथि को हनुमान जी का जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। कहा जाता है कि हनुमान जी का जन्म चैत्र महीने के पूर्णिमा तिथि को हुआ है। तो आज हम हनुमान जी को मनाने के विशेष विधान बताएँगे और कैसे एक लौंग और इलायची अर्पित करें कि जीवन के कर्जे से मुक्ति मिले, जीवन के कष्टों से मुक्ति मिले और धन की मुश्किलें दूर हो जाए। तो आइए जानते हैं विस्तार से। देखिए, हनुमान जी इस कलयुग के जागृत देव हैं और अगर उनकी विशेष पूजा उपासना करें तो जीवन की तमाम बाधाओं से मुक्ति पाई जा सकती है। विशेष तरह के प्रयोगों से ग्रहों को शांत किया जा सकता है। चाहे आपके जीवन की कैसी भी बाधाएँ हों, शिक्षा में बाधा हो, विवाह के मामलों में बाधाएँ हो या फिर मुकदमे कर्जों से परेशानी हो, आपको मुक्ति मिलती है। हनुमान जी की जब आप पूजा कीजिएगा ना, तो आप अपने घर के पूजा स्थान पर यानी उत्तर पूरब दिशा में एक लकड़ी के चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएँ, उस पर हनुमान जी और राम जी की तस्वीर रखकर पूजा करें। हनुमान जी को लाल पुष्प और राम जी को पीले पुष्प अर्पित करें। फिर इसके बाद आप लड्डू का भोग लगाएँ। लड्डू ना हो तो गुड़ का भोग लगाएँ। कोशिश कीजिएगा मंगलवार का दिन है तो लाल वस्त्र धारण करके ही पूजा करें। ब्लू और ब्लैक कलर का कपड़े पहन के पूजा मत कीजिएगा, आपकी पूजा स्वीकार नहीं होगी। अगर जीवन में कर्जे और कष्टों से आपको बहुत परेशानी है, तब शाम के वक्त पास के किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाइएगा, एक पान का बीड़ा बनवाकर। पान का बीड़ा का मतलब एक पान का पत्ता खरीद कर ले आइए, उसका डंठल तोड़कर हटा दें। अब धोकर इसके ऊपर पान के पत्ते पर चिकने साइड दो लो, दो लौंग, दो इलायची, थोड़ी सी मीठी वस्तु यानी मिश्री वगैरह रखें। अब इसका बीड़ा के तरह मोड़कर बना लें और हनुमान जी के मंदिर में एक दिया लेकर जाएं। सरसों के तेल का दीपक में रुई की बाती होगी और दो लौंग होंगे। अब हनुमान जी के सामने दीपक जलाइए और पान का बीड़ा उन्हें अर्पित कर दें। फिर अपनी मनोकामना कहें, कर्जों से मुक्ति के लिए प्रार्थना करें और उनसे आपकी जो भी मन्नत मांगनी है, धन की मुश्किलें हैं, मांगने के बाद एक बात याद रखिएगा, जब भी भगवान से अपनी मनोकामना कहते हैं, बोल बोल कर शब्दों में बोलिए, क्योंकि मन में तो बहुत सारी बातें होती है, पर जो आप उनसे सामने आकर बोलते हैं वही मन्नत आपकी पूरी होती है। तो आपको कर्जों से मुक्ति भी मिलेगी, धन की मुश्किलें दूर भी होगी। इस हनुमान जी के जन्मोत्सव के दिन विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। कर्ज से बहुत परेशान हैं तब क्या करें? जब मेहनत करने के बाद भी सफलता ना मिले तब क्या करें? घर में अगर धन की मुश्किल आने लगे, बीमारियों पर ज़्यादा खर्च होने लगे और जब आप कर्ज में फंस जाएं और कर्ज की रकम वापस ना कर पाएँ, कर्जे में डूबते ही चले जाएं, घर में पैसे तो आए पर बचे नहीं, तरक्की ना हो पाए, तब क्या करें?
तो चलिए जानते हैं विस्तार से, क्योंकि आज हमारा टॉपिक है पान का पत्ता। पान के पत्ते के जादुई प्रयोग से आप अपनी मुश्किलों को दूर कर सकते हैं, चाहे धन की हो, कर्जों की हो, जीवन की परेशानियों की हो। जो पान का पत्ता आप इस्तेमाल करेंगे, जो घर आप लेकर आएंगे, वो बिल्कुल साबुत यानी समूचा होना चाहिए। कटा फटा हुआ या किसी तरह का खराब दाग धब्बे वाला पान का पत्ता आपको नहीं लेना। एकदम से ग्रीन देख कर लीजिए। और मंगलवार या चूँकि मंगलवार के ही दिन आपको प्रयोग करना है, आप वैसे अगर मंगलवार नहीं कर पाए तो शनिवार के दिन भी कर सकते हैं, पर कोशिश कीजिएगा मंगलवार के दिन करने का। तो जो पान का पत्ता है उसका डंठल तोड़कर हटा दें। पूरे जो चिकना साइड है, साबुत सा पान लेना है, इसको धो लें अच्छे से, और छोटा बड़ा पत्ता मायने नहीं रखता। अब हम आपको एक खूबसूरत सा प्रयोग बताएंगे। कर्ज से बहुत परेशान हैं, कर्ज आपको परेशान कर रहा है, आपको लगता है लाभ ही नहीं हो पा रहा है, तब एक उपाय देखिए, एक पान का पत्ता तो आप लेंगे, उस पर आप लौंग और इलायची रखें। इलायची छोटी वाली रखिएगा, सिर्फ लौंग इलायची। अब ये नहीं कि आपने पिक्चर में देखा बहुत सारी चीज़ें हैं तो रख दें, नहीं, आपको कुछ नहीं लेना। साबुत पत्ता लें, उस पर लौंग, दो लौंग रख दें, दो इलायची रख दें, हरी इलायची छोटी वाली। अब इसका बीड़ा बनाइए। मंगलवार की शाम हनुमान जी के मंदिर जाइए, आपको कुछ लेकर नहीं जाना, सिर्फ पान का बीड़ा लेके जाना है। और आप जाकर लगातार तीन महीने तक हनुमान जी के चरणों में अर्पित करना शुरू कर दें ये पान का बीड़ा। आप देखिएगा, कर्ज चुकने के रास्ते नहीं बन पा रहे थे तो अब इन तीन महीनों में ही कर्ज चुकाने के रास्ते बन जाएंगे और धीरे धीरे आप कर्जों से मुक्त हो जाएंगे। एक उपाय तो ये हो गया। अब एक और उपाय, ये उपाय बहुत खूबसूरत है और ये सिर्फ कर्ज का ही समस्या समाप्त नहीं करता, बल्कि आपके जीवन की बड़ी से बड़ी परेशानी को भी समाप्त कर देगा। अब बड़ी से बड़ी परेशानी मतलब जैसे होता है ना, कर्ज तो आप फंसे हुए हैं, ठीक है, कभी कभी क्या होता है अपना मकान नहीं बना पा रहे हैं, कभी लगता है नौकरी में प्रमोशन नहीं हो पा रहा, बेटी का शादी फाइनल नहीं हो पा रहा, जॉब नहीं मिल पा रहा है, बच्चे हैं, अब यहाँ पर हर कोई कोई ना कोई तरीके से परेशान है। तब एक सिंपल सा काम करें, आप मंगलवार के दिन ही ये उपाय कीजिए, या अगर आप मंगलवार को नहीं कर पाते हैं तो शनिवार के दिन कीजिएगा। क्या करेंगे, एक पान का पत्ता सुंदर सा लीजिए। अब इस पान के पत्ते को चिकना जो साइड है, ऊपर वाला साइड, उसको नीचे कर दें और रूखा साइड ऊपर करें। इस पर दो फूल वाली लौंग, यानी एकदम से साबुत लौंग लेना है, सुंदर सा देख के लीजिए। अब दोनों हाथों से बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। प्रार्थना करें, तो आपके काम में जो रुकावटें हैं, नौकरी प्राप्त करने में रुकावटें हैं, घर बनाने में रुकावटें हैं, विवाह होने में रुकावटें हैं, तो तमाम रुकावटें समाप्त हो जाएगी और पान के पत्ते के साथ आपकी परेशानी बह जाएगी। आप देखिएगा, ये उपाय करने के दो से तीन महीने के अंदर ही आपके काम की रुकावटें समाप्त हो जाएगी और आपको सफलता मिलने लगेगी। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, लेकिन करेंगे तो लाभ हंड्रेड परसेंट देगा। अब एक और चीज होता है, कभी-कभी क्या होता है ना, कर्ज की समस्या में आप फंस गए हैं, अब यहाँ से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, तब आप कोई भी एक उपाय कर सकते हैं। आप चाहे तो टोटल उपाय कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हनुमान जी हर चीज़ से प्रसन्न है। लेकिन आपको टोटके इसलिए करना है कि ग्रहों में जो बाधाएं हैं वो बाधाएं समाप्त हो जाए और आपके ऊपर कृपा बरसे भगवान की। तो जब कर्ज की मुक्ति के लिए आपको एक खास प्रयोग आप कर सकते हैं, ये प्रयोग आपको मंगलवार की रात करना है। अब इस दिन आप चाहें तो कम से कम लहसुन प्याज मत खाइएगा, सात्विक भोजन करें। मंगलवार की रात स्नान वगैरह करके फ्रेश कपड़े पहन लें। अब हनुमान जी के सामने बैठे, एक घी का दिया जलाएं, उसमें दो लौंग डाल दें। अब मंगलवार की रात ग्यारह से एक के बीच ये प्रयोग कीजिएगा। अब ये दीपक में जब आप लौंग डालिए, उसके बाद बैठ जाइए वहीं पर आराम से, ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। संभव हो तो नमक मत खाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, नमक नहीं भी खाएंगे एक दिन तो चलेगा, स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है। आप ये प्रयोग लगातार कुछ दिनों तक करें, कम से कम तीन महीने तो जरूर करें, नियमित रूप से करें, कर्ज से छुटकारा मिल जाएगा। और ये प्रयोग रात ग्यारह से एक के बीच ही करना है। आपके घर में आपकी माँ है, बहन है, बेटी है, पत्नी है, जो भी है, वो कोई भी आपके लिए कर सकता है, आप खुद भी कर सकते हैं। तो ये प्रयोग आपको मंगलवार की रात करना है। कुछ नहीं करना है, एक दिया जलाना है, बड़ा सा घी का दिया ले लें, उसमें दो लौंग डाल के जला लें, ग्यारह बार प्रेम से हनुमान चालीसा पढ़ें। देखिएगा धीरे धीरे स्थिति आपके पक्ष में आ जाएगी। अब एक ऐसा प्रयोग जिसका कोई काठी नहीं है, क्या करेंगे? हमने वादा किया था तीन प्रयोग बताएंगे, लेकिन आज हम आपको ज़्यादा प्रयोग बताएंगे, क्योंकि हम चाहते हैं आप अपनी सुविधा के अनुसार प्रयोग करें। अब ये नहीं कि आप रात में नहीं कर पा रहे हैं, आपकी ड्यूटी होती है, आप बहुत थके होते हैं, कोई बात नहीं, दूसरा प्रयोग कीजिएगा। आपको एक सूखा हुआ नारियल का गोला लेना है। सूखा नारियल तो आप जानते होंगे, जिसमें पानी नहीं होता है, बिल्कुल सूखा हुआ होता है, बिल्कुल साबुत सुंदर सा तीन नारियल का गोला खरीद कर मार्केट से ले आइए। लाएंगे कब? ये प्रयोग आपको मंगलवार के दिन नहीं, शनिवार के दिन करना है।
हालाँकि हमने आज ही आपको बता रहे हैं, तो आप अपनी सुविधा अनुसार कीजिएगा। तो शुक्रवार के दिन या किसी भी दिन आप लेके चले आइए नारियल का तीन गोला। अब शनिवार की अर्ली मॉर्निंग नारियल का एक गोला लें, ये तीन शनिवार के लिए तीन गोला है, ठीक है। एक नारियल का गोला लें, उसको ऊपर से कट करें, उसमें चीनी भर दें नारियल का गोला में। अब जो ढक्कन आपने ऐसे करके कट किया है ना नारियल को, उसको ऊपर से कवर करें। किसी भी पीपल के वृक्ष के पास जाइए, मिट्टी में गड्ढा करें और उसको दबा दें। अब आप सोचेंगे मेरे आसपास पीपल का वृक्ष नहीं है, कोई बात नहीं, तो आप कोई और उपाय कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, जो चीज़ जहाँ करना है उसको वहीं कीजिए, उल्टा पुल्टा जगह करेंगे तो पूरे फल नहीं मिलेंगे। और ये प्रयोग जब आप कीजिएगा, हनुमान चालीसा अनवरत पढ़िए, या आप नमः शिवाय भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि शिव जी तो सर्वे सर्वा हैं। इसके बाद आप वहाँ पे गड्ढा करके इसको अच्छे से वहाँ पे रख दें, फिर हल्का सा कवर कर दें। बिना पीछे मुड़े घर आ जाइए, भगवान को कहिए कि प्रभु जीवन की परेशानी को समाप्त कीजिए। आप देखिएगा आपके कर्जे भी समाप्त होंगे, जीवन की मुश्किलें समाप्त हो जाएंगी और जो भी आपके भाग्य में अवरोध है वो भी समाप्त हो जाएगा। आप तीन शनिवार लगातार ये प्रयोग एक एक गोला करके ही करना है, तीन शनिवार कीजिए, आप कर्जों से मुक्ति मिलेगी, धन की मुश्किलें दूर होगी। आप मंगलवार के दिन भी ये प्रयोग कर सकते हैं। एक और छोटा सा प्रयोग जो आपके जीवन के मुश्किलों को दूर करेगा, क्या करेंगे, आज रात यानी मंगलवार की रात आप ग्यारह से एक के बीच ये प्रयोग करना है। स्नान वगैरह करके फ्रेश कपड़े पहन लें, बस सफ़ेद और काला रंग कपड़ा नहीं पहनना है। अपने घर में ही हनुमान जी के तस्वीर के सामने बैठ जाएं, एक घी का या सरसों के तेल का दीपक जलाएं। अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो दो लौंग डाल दीजिए इस दीपक में। अब ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए अपने घर के पूजा स्थान पे जहां आपने दीपक जलाया है, भगवान जी के सामने बैठकर। कोशिश करिए कि आप नमक ना खाएं और ये प्रयोग आपको लगातार कम से कम तीन मंगलवार करना है। और कोशिश करना है कि नमक ना खाएं। अगर नमक खा भी लें तो कम से कम लहसुन प्याज का सेवन मत कीजिएगा। आपको बड़े से बड़े कर्जों से छुटकारा मिल जाएगा। और ये प्रयोग अगर आप तीन मंगलवार करते हैं या फिर पांच मंगलवार करते हैं तो ऐसे में आप देखिएगा धीरे धीरे धन आने लगा है, जीवन की मुश्किलें कम होने लगी है। तो ये प्रयोग आपको बस यही याद रखना है कि रात ग्यारह से एक के बीच करना है। अगर जीवन में ज़्यादा परेशानी हो तब एक और छोटा सा प्रयोग आप कर सकते हैं।
एक पान का पत्ता ले लीजिएगा, उसका डंठल हटा देना है। पान के पत्ते को उल्टा कर लें, यानी चिकना साइड नीचे की ओर रख लें और रूखा साइड ऊपर करें। इसके ऊपर दो लौंग रखें। अब इसको अपनी मन्नत कहते हुए बहते हुए पानी में डाल दें। पीछे मुड़कर मत देखिएगा, आपका दुर्भाग्य दूर हो जाएगा, बह जाएगा, आपके जीवन की मुश्किलें समाप्त हो जाएगी। अगर बहता हुआ पानी ना हो तो कहीं पीपल के नीचे रख दें या किसी मंदिर के सीढ़ी पर रख दें, पीछे मुड़कर मत देखें। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक।